ये देखे ताइवान पर अटाइक का काउंटडाउन में क्यों कह रहा हूँ? अमेरिका के अंदर कर सकता है अटाइक चीन टॉप एक्सपर्ट और आर्मी सेक्रेटरी क्रिस्टीन वार्मूत का दावा ताइवान पर जंग के बीच युएस के अंदर अटाइक किया शंका युएस पावर ग्रिड का पाइपलाइन को चीन बना सकता है निशाना राहूल इसके की ग्राफिक्स पर आईए तुरंत और इसके शॉर्ट्स और ब्रेकिंग के साथ आईएगा ज़रा चीन करेगा अमेरिका पर अटाइक ये इन्फोर्मेशन आ रही है ताइवान पर जंग छिडी तो चीन अमेरिका के अंदर बड़ा अटाइक करेगा ये इन्फोर्मेशन आ रही है टॉप एक्सपर्ट और आमी सेक्रेटरी क्रिस्टीन मॉर्मूत का बड़ा दावा है यह चीन अमेरिका में पावर ग्रेड या पाइल ब्राइन को निशाना बना सकता है चीन अमेरिका में बड़ा साइबर अटाक भी कर सकता है चीन ऐसी वाडरिल कर सकता है जो सिर्फ देश की रक्षा क्लियर नहीं होती है चीनी, आमी, एफोस और नेवी खतरनाग मिशन को अंजाम दे सकती है इंडो पैसिविक में अमेरिका को पेलोड एकसाइस की जरूवत है मैं जाओंगा नीचे यहाँ पर सुर्वी को दिखाईए उनके आस्टिन के साथ प्लीज सुर्वी, now tell me, क्या लग रहा है, ताइवान ही नहीं, अमेरिका के अंदर भी वो अटाक कर सकता है तो ताइवान में इसको लेकर क्या चर्चा चल रही है ताइवान में चर्चा उसी लिहाँ से की जा रही है कि आखिर सॉइबर अटैक्स ये मानते हुए कि शुरू कर चुका है और वो ताइवान में रोजाना, दिन में एक बार रोजाना ऐसे सॉइबर अटैक्स करता है साइबर वार्फेर को कन्फर्म किया जा रहा है लेकिन ये threat जिस level पर आगे बढ़ता जा रहा है किस तरीके से ये US के होम लांड को इंडियो पैसिफिक रीजिन में पहुँचते हुए उन communication systems को target करते हुए आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है इस पर सब की नजर है चर्चा इसी लिहाज से निशानत यही की जा रही है और जिस तरीके से अमेरिका में भी war examiner situation को analyze कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि US के होम लांड तक उसकी पहुचने की ये कोशिश है तो basically अब cyber warfare के साथ साथ उन एहम sources को target करने की कोशिश की जा रही है जो बाकी बहुत जादा important है US को connect करते हुए ताइवान से क्योंकि अगर किसी तरीके का कोई भी missile attack या किसी तरह की गतिविधी चाइना की ताइवान की तरफ बढ़ती है तो जाहिर सी बात है उसका source होगा अमेरिका अमेरिका के वो radar system जिनके जरीए वो signals दे सकता है ताइवान को और ज्यादा prepared होने के लिए इसके इस वक्त US में war examiner situation को analyze करते हुए ये जरूर कह रहे है कि हम ये जानते हैं कि ताइवान की तयारी पूरी है हालात को देखते हुए चाइना invasion नहीं करेगा हमला नहीं करेगा लेकिन one by one जिस तरीके से step by step वो आगे बढ़ रहा है उसको देखते हुए हमारी preparedness होनी चाहिए झाल झाल